यदि आप YouTube में वीडियो बनाते हैं तो आपको ये जरूर पता होगा कि आपको वीडियो में विव और सब्सक्राइबर लाने में कितना टाइम लग जाता है मैं कोई YouTube गुरू तो नहीं हूँ लेकिन कुछ महीनों से मैं YouTube में काम कर रहा हूँ और कुछ चीजे मैं जान गया हूँ और मैं चाहता हूँ ये सारी चीजे आपके साथ शियर करी जाएं क्योंकि आप लोग का सपोर्ट जब तक नहीं होगा तब तक कोई भी YouTube चैनल गुरू नहीं कर पाएगा और मैं ये चाहता हूँ कि मेरे साथ साथ आपका YouTube चैनल और आपके सब्सक्राइबर और विव भी बढ़ें क्योंकि मेरे पास डेली बहुत सारे मेल और बहुत सारे कमेंट्स ऐसे आते हैं कि भाई मेरा चैनल कैसे ग्रो करेगा उन्हें विव नहीं मिलने हैं किसी को विव म बताता हूँ तो आप ये जान लिजे कि आपके जैसे जैसे विव बढ़ते जाएंगे वैसे ही वैसे आपका सब्सक्राइबर का जब ग्रोथ रेट है वो भी बढ़ेगा ये कोई ट्रिक नहीं है ये भी एक ऐसी चीज है जो हर जितने सक्सेस्फुल यूट्यूबर है वो ह आप ये जान लिजे आज नहीं तो कल आपका यूट्यूब चैनल पक्का ग्रो करेगा तो इस वीडियो को इसकी बिलकुल ना करिएगा क्योंकि आज मैं आपको छोटी से बड़ी चीजे सब बताने वाला हूँ ये वीडियो यदि अच्छा लग जाए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और जश्ट बगल में घंटे का बटन है यदि इसे दबा देंगे तो आपको हर वीडियो सबसे पहले मिल जाएगा चलिए बिना किसी बगजग के स्टार्ट करते हैं तो बनाने से पहले सबसे बड़ी बात होती है टॉपिक अब आपको टॉपिक कैसे पता चलेगा जो ट्रेंडिंग में हो क्योंकि मेरे पास ऐसे बहुत सारे लोग ने कमेंट्स किया है जिनोंने ये पुछा भाई मैं किस टॉपिक में वीडियो बनाऊं तो आपको एक सिंपल चीज बताता हूँ आपको गूगल का ट्रेंड्स तो पता होगा यदि नहीं पता है तो सिंपल आप गूगल की इस जो वेबसाइट है इसका यूज करिए यहां आपको सारे के सारे ट्रेंडिंग टॉपिक आप इसमें कंट्री सिलेक करिए और इस कंट्री में आज कौन सा टॉपिक ज़्यादा पॉपलर हुआ कौन सा टॉपिक कितना ट्रेंडिंग में है वो अभी तक वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो मैंने उस पे भी एक वीडियो बनाया है जाके उसको देख लीजेगा अब चलते हैं आपका टॉपिक होगे आप टॉपिक के बाद आती है वीडियो की जितनी अच्छी आपकी वीडियो की क्वालिटी होगी उतने ही जादा उतना ही जादा आपका वाश टाइम बढ़ेगा तो ये ध्यान रखिए आप अपने वीडियो का क्वालिटी जादा अच्छा करिए और वीडियो को बनाने के लिए आप वंडर्शेर का सौफ्टेयर भी यूज़ कर सकते हैं नहीं तो आप कैम्टेशिया भी यूज़ करते उसे भी अच्छा बनाएं और HD में बनाएं क्योंकि जो आपका HD होता है वो जादा ही अच्छे से आपका क्लियर दिखाई देता है और YouTube उसको रैंक भी जादा अच्छे से करता है चली आपका HD वीडियो भी बन गया अब बात आती है आपके थमनेल की आप ऐसा थमनेल लग है आप पिकमंकी का यूज़ कर सकते हैं यहां आपको वीडियो के जो थमनेल है वो बहुत अच्छे से आप क्रियेट कर सकते हैं और कोशिश यह करिए कि थमनेल के इतना ट्रेक्टिव कर सकते हैं अब बात आती है आपके title की description की और tag की इसके लिए आप क्या कर सकते हैं Google का keyword planner है आप उसका use कर सकते हैं वहाँ जाकर आप ये देख सकते हैं कि जो भी आप video बना रहे हैं उसको कितने लोगों ने सर्च किया है वो popular है की नहीं है और वही सारी चीजे आप title में और उसके बाद description में और मिली जूली चीजे ही आप उसमें tag में डालिए और एक चीद ध्यान रखिए जो भी चीज आप लिख रहे हैं title में उसका ही चीज आप description में लिखिए और वैसा ही चीज आप title में ही लिखिए keyword planner के साथ साथ आप जो YouTube का उपर का सर्च वार होता है उसमें भी आप सर चिंजन में कहां rank करता है इस तरह यदि आप करते हैं अपने YouTube वीडियो के साथ तो आज नहीं तो कल आपका वीडियो ज्यादा popular हो जाएगा ये कोई trick नहीं है लेकिन आप इस तरह यदि अपने वीडियो की quality आप tag अपना description अपना थम ले जितना च्छा बनाएंगे उतना जल्दी आपका वीडियो popular होगा और उतनी ही जल्दी आपको वीडियो के साथ सब्सक्राइबर भी मिलेंगे मैं कोई गुरू नहीं हूँ लेकिना मैंने कुछ दिन इसमें काम किया है YouTube में तभी मुझे ये पता चला है कि यार ये सारी चीजे माइने रखती हैं तो मुझे लगा नहीं आर आपको भी बताना चाहिए यदि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू जैहिंद